राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी लोगों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। हम सभी सुहागिन स्त्रियों के सुहाग अमर रहें। आज मैं आप लोगों को करवा चौथ की कथा सुनाने जा रही हूँ। सबसे पहले भगवान गणेश की कथा सुनाने जा रही हूँ। आप अपने हाथ में पुष्प और चावल ले लें। एक अंधी बुढ़िया थी, उसके एक बेटा और बेटे की बहू थी। बुढ़िया बहुत ही गरीब थी। वह हमेशा गणेश जी की पूजा करती थी। एक दिन प्रसन्न होकर गणेश जी ने बुढ़िया से कहा कि बुढ़िया माँ, तू जो चाहे सो वर मांग ले। बुढ़िया बोली, मुझसे तो वर मांगना आता नहीं है, कैसे और क्या वर मांगू? तब गणेश जी बोले कि तू अपने मन में विचार करके कल आकर मांग लीजो। तब बुढ़िया बोली, ठीक है। और वह खुशी खुशी अपने घर आई और बेटे से कहने लगी कि आज गणेश जी मुझसे कह रहे थे कि तुम जो चाहो सो वर मांग लो, सो बताओ मैं क्या मांगूं? बेटे ने कहा, धन मांग लो। फिर बहू ने उससे पूछा तो बहू ने कहा कि नाती मांग लो। तब बुढ़िया ने सोचा कि ये दोनों तो अपने अपने मतलब की चीज मांग रहे हैं। तब बुढ़िया ने पड़ोसियों से पूछा तो पड़ोसियों ने बुढ़िया से कहा कि तू थोड़े दिन जीवेगी तो क्यों धन मांगे और क्यों नाती मांगे, तू तो अपने दीदा गोड़ा मांग ले जिससे कि तेरी जिंदगी आराम से कट सके। बुढ़िया ने पड़ोसियों की भी बात मानी और घर में आकर सोचने लगी कि जिसमें बेटा बहू राजी हो वह भी मांग लूं और अपने मतलब की चीज भी मांग लूं। जब वह दूसरे दिन गणेश जी की पूजा करने लगी तो गणेश जी आए और बोले, हे बूढ़ी माँ, बोल क्या चाहिए, जो चाहिए सो मांग लो। झट बुढ़िया बोली, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो नौ करोड़ की माया दें, निरोगी काया दें, दीदा गोड़ा दें, नाती पोता दें, जमाई देवता दें, भाई भतीजे दें और सब परिवार को खूब सुख दें, अंत में मुझे मोक्ष दे। तब गणेश जी कहते हैं, हे बूढ़ी माँ, तूने तो मुझे ठग लिया, खैर जो कुछ भी तूने मुझसे मांगा वह सब मैं तुमको दूंगा। यह कहकर के गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए और बूढ़ी माँ को मांगे अनुसार सब कुछ मिल गया। हे गणेश जी महाराज, जैसे तुमने उस बुढ़िया को सब कुछ दिया वैसे ही हम सभी भक्तों को सभी कुछ प्रदान करें। भगवान गणेश की जय हो, भगवान गणेश की जय हो। आपके हाथ में पुष्प और जो चावल है वह आपने अपने सामने जो करवा चौथ बनाया है उसके ऊपर चढ़ा दें। करवा चौथ व्रत कथा। अपने हाथ में चावल और पुष्प ले लें।
एक साहूकार थे जिनके सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाई और बहन एक साथ बैठकर भोजन किया करते थे। एक दिन कार्तिक की कृष्ण पक्ष की चौथ का व्रत आया तो भाई बोला कि बहन आओ साथ में भोजन करें। बहन बोली कि आज मैंने करवा चौथ का व्रत रखा है, चांद उगने पर ही खाऊंगी। तब भाइयों ने सोचा कि चांद उगने तक बहन भूखी रहेगी, तो एक भाई ने दिया जलाया, दूसरे भाई ने छलने से लेकर उसे ढक दिया और नकली चांद दिखाकर बहन से कहने लगे कि चलो चांद उग आया है, अर्घ दे लो। बहन अपनी भाभियों से कहने लगी कि चलो अर्घ दे देते हैं। तो भाभियां बोली तुम्हारा चांद उगा होगा, हमारा चांद तो रात को उगेगा। बहन ने अकेले ही अर्घ दे दिया और खाना खाने लगी तो पहले ही ग्रास में बाल आ गया, दूसरे ग्रास में कंकड़ आया और तीसरे ग्रास में मुंह तक किया तो उसके ससुराल से संदेशा आया कि उसका पति बहुत बीमार है, जल्दी भेजो। माँ ने जब लड़की को विदा किया तो कहा कि रास्ते में जो भी मिले उसके पांव लगना और जो कोई सुहाग का आशीष दे तो उसके पल्ले में गांठ लगाकर उसे कुछ रुपए दे देना। बहन जब भाइयों से विदा हुई तो रास्ते में उसे जो भी मिला उसने यही आशीष दी कि तुम सात भाइयों की बहन, तुम्हारे भाई सुखी रहें और तुम उनका सुख देखो। सुहाग का आशीष किसी ने भी नहीं दिया। जब वह ससुराल पहुंची तो दरवाजे पर उसकी छोटी ननद खड़ी थी, वह उसके भी पांव लगी तो उसने कहा कि सुहागिन रहो, सपूत हो। बहन ने यह सुनकर पल्ले में गांठ में बंधी ननद को सोने का सिक्का दिया। जब भीतर गई तो सास ने कहा कि धरती पर पति पड़ा है। वह उसके पास गई, उसकी सेवा करने के लिए बैठ गई। बाद में सास ने दासी के हाथ से बची खुची रोटी भेज दी। इस प्रकार समय बीतते बीतते मृगशिरा मार्गशीर्ष की चौथ आई तो चौथ माता बोली, करवा ले लो, करवा ले लो, भाइयों की प्यारी बहन करवा ले लो। लेकिन जब उसे चौथ माता नहीं दिखाई दी तो वह बोली, हे माता, आपने मुझे उजाड़ा है तो आप ही मेरा उद्धार करोगी, आपको मेरा सुहाग देना पड़ेगा। तब उस चौथ माता ने बताया कि पौष की चौथ आएगी, वह मेरे से बड़ी है, उसे ही सब कहना, वही तुम्हारा सुहाग वापस देगी। पौष की चौथ आकर के चली गई, माघ की चली गई, फागुन की चली गई, चैत्र की चली गई, बैसाख, जेठ, आषाढ़, श्रावण, भादो ये सभी चौथ आई और यही कहकर चली गई कि आगे वाली को कहना।
असौज की चौथ आई तो उसने बताया कि तुम पर कार्तिक की चौथ नाराज हैं, उसी ने तुम्हारा सुहाग लिया है, वही वापस कर सकती हैं, वही आएंगी तो पांव पकड़कर विनती करना। यह बताकर वह चली गई। जब कार्तिक की चौथ आई तो वह गुस्से में बोली, भाइयों की प्यारी करवा चौथ ले ले, दिन में चांद उगानी करवा ले ले, व्रत खंडन करने वाली करवा ले ले, भूखी करवा ले। यह सुनकर वह चौथ माता को देखकर उनके पांव पकड़कर गिड़गिड़ाने लगी, हे चौथ माता, मेरा सुहाग तुम्हारे हाथों में है, आप ही मुझ मुझे सुहागिन करेंगी। तो माता बोली, हे पापिन हत्यारिन, मेरे पांव पकड़कर क्यों बैठ गई? तब वह बोली कि जो मुझसे भूल हुई है उसे क्षमा कर दो, अब भूल नहीं करूंगी। तो चौथ माता ने प्रसन्न होकर आंखों से काजल, नाखूनों में से मेहंदी और टीके में से रोली लेकर छोटी उंगली से उसके आदमी पर छींटा कर दिया। वह उठकर बैठ गया और बोला कि आज तो मैं बहुत सोया हूँ। वह बोली, क्या सोए? मुझे तो बारह महीने हो गए, अब जाकर चौथ माता ने मेरा सुहाग लौटाया है। यह सुन करके उसके पति ने जल्दी से माता का पूजन करो ऐसा कहा। जब चौथ की कहानी सुनी, करवा का पूजन किया, प्रसाद खा करके दोनों पति पत्नी चौपड़ खेलने बैठे। नीचे से दासी आई, उसने दोनों को चौपड़ और पासे खेलते देखा तो उसने सासू जी को जाकर बताया। तब सारे गांव में यह प्रसिद्ध हो गई कि सभी स्त्रियां चौथ का व्रत रखें तो सुहाग अटल रहेगा। हे चौथ माता, जैसे तूने साहूकार की बेटी को सुहाग दिया वैसे ही सबको देना। यही करवा चौथ के उपवास की सनातन महिमा है। करवा चौथ माता की जय हो। कार्तिक माह की चौथ माता की जय हो। चंद्र देवता की जय हो। हाथ में जो पुष्प है वह जो आपने करवा रखा है उस करवे के सामने या गौर गणेश के सामने उस पुष्प और चावल को रख दें। हे चौथ माता, पूजा करने में कहीं भी कोई भूल चूक हुई हो तो उसे आप क्षमा करना। हम आपके संतान हैं, अपने संतान को क्षमा करना। इस प्रकार से क्षमा मांग लें। मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। इसमें आपका कुछ भी लॉस नहीं है, इसलिए बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद।